Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है भूमि संसाधन और कृषि। तो चलिए हमेशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, विश्व का कितना प्रतिशत भूमि कृषि भूमि है? विश्व का कितना प्रतिशत भूमि कृषि भूमि है, यानी विश्व का जो टोटल भूमि या धरातलीय क्षेत्र है उसका कितना प्रतिशत भाग भूमि के लिए उपयोग किया जाता है? तो कितना उपयोग किया जाता है? मात्र 11% भाग कृषि भूमि है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वामित्व के आधार पर भूमि को कितने भागों में विभाजित किया जाता है? स्वामित्व के आधार पर भूमि को कितने भागों में विभाजित किया जाता है? तो कितने भागों में विभाजित किया जाता है? दो भागों में, एक निजी भूमि और एक सामुदायिक भूमि। एक व्यक्तिगत, एक व्यक्ति विशेष के लिए भूमि और एक समूह के लिए सामुदायिक भूमि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धरातल की ऊपरी परत जिसमें वनस्पति और जीवों के सड़े गले अंश को क्या कहा जाता है? धरातल की ऊपरी परत जिसमें वनस्पति और जीवों के सड़े गले अंश पाए जाते हैं उसको क्या कहा जाता है? तो उसको हम सभी जानते हैं, ह्यूमस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ह्यूमस कहा जाता है। और आपको पता है कि ह्यूमस जो है, जो खनिज पदार्थ एवं ह्यूमस का जो सही मिश्रण अगर हो तो मिट्टी को वही उपजाऊ बना देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धरातल पर पाई जाने वाली असंगठित पदार्थों की ऊपरी परत ह्यूमस सहित क्या कहलाती है? धरातल पर पाई जाने वाली असंगठित पदार्थों की ऊपरी परत ह्यूमस सहित क्या कहलाती है? तो देखिए हम सभी जानते हैं, लेकिन जब पारिभाषिक तौर पर देखते हैं तो इन चीजों को पहचान नहीं पाते हैं। तो इसको क्या है, मिट्टी की परिभाषा है ये, जो हमारे धरातलीय, जिसको हम मिट्टी कहते हैं। तो मिट्टी क्या होती है? धरातल पर जो ऊपरी परत जो पाई जाती है, असंगठित पदार्थों की जो ऊपरी परत है जिसमें ह्यूमस भी हो, सम्मिलित होती है, वो क्या कहलाती है? मिट्टी कहलाती है। ठीक है, और ये बनती कैसे है? ये बड़ी बड़ी चट्टानों के छोटे टुकड़े जब बारीक टुकड़े हो जाते हैं तो ये मिट्टी बनने की एक प्रक्रिया है। मिट्टी का निर्माण चट्टानों से प्राप्त जैसे खनिज, जैव पदार्थों और भूमि पर पाए जाने वाले कई अन्य तत्वों से होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मिट्टी को किन आधार पर सामान्यतः विभाजित किया जाता है? मिट्टी को किन आधार पर सामान्यतः विभाजित किया जाता है? तो देखिए मिट्टी को दो आधार पर मुख्यतः विभाजित किया जाता है, एक रंग के ऊपर आधारित जैसे काली, लाल, पीली, भूरी मिट्टी आदि, है ना, और दूसरा है प्रकृति के आधार पर वो कैसी है। तो जैसे दोमट मिट्टी, दोमट मिट्टी को और क्या कहते हैं? जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल जो मुख्यतः नदियां लेके आती हैं। रेतीली मिट्टी रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाई जाती है, लवणीय, क्षारीय आदि टाइप हैं वो प्रकृति के आधारित जो प्रकार हैं वो मिट्टी के ये प्रकार हैं, दोमट, रेतीली, लवणीय, क्षारीय। और रंग के आधार पर काली है, लाल, पीली, भूरी और भी बहुत सारे होते हैं। तो मुख्यतः मिट्टी को किन आधार पर सामान्यतः विभाजित किया जाता है? एक प्रकृति के आधार पर और दूसरा रंग के आधार पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? राजस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो किस प्रकार की पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, जलोढ़ मिट्टी। पश्चिम राजस्थान में रेतीली मिट्टी पाई जाती है और नहरी क्षेत्रों में क्षारीय मिट्टी पाई जाती है। इस बात का भी आपको याद रखना है। राजस्थान के उत्तरी पूर्वी जो मैदान है उसमें तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाएगी, है ना, और पश्चिमी राजस्थान का जो रेतीली भाग है वहां पर कैसी मिट्टी है? रेतीली मिट्टी पाई जाती है। जो मरुस्थलीय भाग है वहां पर रेतीली मिट्टी पाई जाती है और जो नहरी क्षेत्र हैं वहां पर क्षारीय मिट्टी पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? राजस्थान के हाड़ौती क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो आपने जब मैप हमने पिछले क्लास पिछले चैप्टर में देखा था तो हमने हाड़ौती क्षेत्र के को भी देखा था। तो हाड़ौती क्षेत्र में कहाँ पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाएगी? काली मिट्टी। अरावली प्रदेश के में जो पास ही स्थित है उसमें लाल लोमी और लाल काली मिट्टी पाई जाती है। हाड़ौती क्षेत्र में कैसी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। अरावली प्रदेश में लाल लोमी और लाल काली मिट्टी भी पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिट्टी निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? मिट्टी निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनक शैलें यानी जिनसे मिट्टी का निर्माण हो रहा है, जिनसे टूट टूट कर मिट्टी बन रही है, वो जनक शैलें, ठीक है, वो चट्टानें। दूसरा जलवायु, जलवायु भी आपको पता है कितना प्रभावित करती है। उच्चावच यानी कोई स्थान ऊंचा है या नीचा है, जैविक क्रियाएं वहां पर किस प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, उनके ऊपर भी बहुत सारी चीजें, और कितना समय से वो ऐसी स्थिति में है, तो समय, जैविक क्रियाएं, उच्चावच, जलवायु और जनक शैली सभी ऐसे कारक हैं जो मिट्टी निर्माण को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि किसे कहा जाता है? कृषि किसे कहा जाता है? तो देखिए परिभाषित है, मिट्टी में फसल उगाने की कला क्या कहलाती है? कृषि कहलाती है। मिट्टी में फसल उगाने की कला क्या कहलाती है? कृषि कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जिस भूमि पर फसल उगाई जाती है क्या कहलाती है? जिस भूमि पर फसल उगाई जाती है क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है बच्चों? वो कृषि भूमि कहलाती है। क्या कहलाती है? कृषि भूमि कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि एक प्रकार का प्राथमिक क्रियाकलाप है। कृषि एक प्रकार का प्राथमिक क्रियाकलाप है। यहाँ प्राथमिक क्रियाकलाप का क्या अभिप्राय है? यहाँ प्राथमिक क्रियाकलाप का क्या अभिप्राय है? तो देखिए, ऐसी गतिविधियां जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन एवं उपयोग से हो। कैसी गतिविधियां? जिनका संबंध प्राकृतिक और संसाधनों के उत्पादन एवं उपयोग से हो, वो प्राथमिक क्रियाकलाप कहलाते हैं। और इसीलिए कृषि क्या है? एक प्राथमिक क्रियाकलाप है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि को सामान्यतः कितने भागों में विभक्त किया जाता है? कृषि को सामान्यतः कितने भागों में विभक्त किया जाता है? तो कितने भागों में विभक्त किया जाता है? निर्वाह और वाणिज्यिक कृषि। निर्वाह और वाणिज्यिक कृषि। देखिए, जो कृषि होती है उसमें क्या केवल कृषि में केवल फसल उगाना ही नहीं होता है, फसल, फल, फूल, सब्जियां उगाने के अलावा वहाँ पशुपालन भी इसी का ही एक हिस्सा है। क्या है? पशुपालन जो व्यवसाय है वो भी कृषि के अंदर सम्मिलित होता है। तो याद रखिए, कृषि में केवल फसल उगाना नहीं होता है, पशुपालन भी इसी के अंतर्गत आता है। और अभी हमने देखा कितने कितने भाग होते हैं, मुख्यतः दो प्रकार भागों में बांटा जाता है, एक निर्वाह कृषि होती है और एक वाणिज्यिक कृषि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निर्वाह कृषि किसे कहा जाता है? निर्वाह कृषि किसे कहा जाता है? देखिए, ये क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, उसका आंसर जानते हैं। कृषि जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरण पोषण हेतु करे, कृषि जो किसान द्वारा अपने परिवार के भरण पोषण हेतु करे, किसान जो है वो केवल अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अगर कोई कृषि करता है तो वो क्या कहलाती है? निर्वाह कृषि कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निर्वाह कृषि को सामान्यतः कितने प्रकार में विभक्त किया जाता है? निर्वाह कृषि को सामान्यतः कितने प्रकार में विभक्त किया जाता है? तो इसको दो प्रकार में विभक्त किया जाता है, आदिम निर्वाह कृषि और गहन निर्वाह कृषि। एक तो आदिम निर्वाह कृषि होती है और दूसरी कौन सी होती है? गहन निर्वाह कृषि होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज स्थानांतरित कृषि मुख्यतः किनके द्वारा की जाती है? कौन करता है स्थानांतरित कृषि को? तो कौन करता है? यह मुख्यतः आदिम जनजातियों द्वारा, जो आदिम जनजाति हैं उनके द्वारा जंगलों को काट कर बनाए खेतों में की जाती है। यह क्या होता है, जो आदिम जनजातियां हैं वो जंगलों का कुछ हिस्सा जो खराब महसूस होता है, उनको लगता है कि वहाँ खेत बनाने लायक है, तो वहाँ खेत बनाते हैं उनको काट कर। और वो क्या करते हैं, कटे जंगलों को जलाकर मिट्टी उपजाऊ बनाई जाती है और उन ऐसे खेतों में दो से तीन साल तक खेती की जाती है। और इसके बाद उसकी जैसी उर्वरता कम होती, उपजाऊपन कम होने लगता है, उपजाऊ कम होती दिखाई देती हैं, तो वो अपनी जगह बदल देते हैं और इसी वजह से इसको स्थानांतरित कृषि कहा जाता है। ठीक है, तो ये मुख्यतः आदिम जनजातियों द्वारा जंगलों को काटकर बनाए खेतों में की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण राजस्थान में स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? दक्षिण राजस्थान में स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? देखिए क्वेश्चन आ भी चुका है तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा।
बालरा कहा जाता है। दक्षिण राजस्थान में स्थानांतरित कृषि को बालरा कहा जाता है और यही उत्तर पूर्व भारत में झूम कहलाती है। उत्तर पूर्व भारत में जो स्थानांतरित कृषि है उसको क्या कहा जाता है? झूम कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गहन निर्वाह कृषि में वर्ष में सामान्यतः कितनी फसलें की जाती हैं? गहन निर्वाह कृषि में वर्ष में सामान्यतः कितनी फसलें की जाती हैं? कितनी की जाती हैं? तो दो से तीन फसलें गहन निर्वाह कृषि में वर्ष में की जाती हैं। वर्ष में गहन निर्वाह कृषि के अंदर दो से तीन फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छोटे भूखंडों में साधारण औजारों द्वारा अधिक परिश्रम से किस प्रकार की कृषि की जाती है? छोटे भूखंडों में साधारण औजारों द्वारा अधिक परिश्रम से किस प्रकार की कृषि की जाती है? तो देखिए इसमें इसके करने के तरीके से पता चलता है कि ये कौन सी कृषि है। ये गहन निर्वाह कृषि है और ये कहाँ की जाती है? सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में ये की जाती है, क्योंकि वहीं छोटे भूखंडों पे ये चीज संभव है। तो छोटे भूखंडों में साधारण औजारों द्वारा अधिक परिश्रम से अगर कोई खेती की जा रही है तो वो कौन सी कृषि है? गहन निर्वाह कृषि है, तो सघन जनसंख्या वाले मानसूनी प्रदेशों में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलवासी पशुचारण कृषि किसे कहा जाता है? चलवासी पशुचारण कृषि किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? पशुचारक पशुओं के साथ चारे व जल हेतु स्थान परिवर्तन करते हुए जो कृषि करते हैं, यानी पशुचारक क्या होते हैं? पशुओं का अभी चारा यहाँ मिल रहा है तो यहाँ पर कृषि करने लगे और वहीं पर अपने पशुओं की देखभाल करते हैं। और जब उन्हें लगता है कि मौसम विपरीत होने लगा है और तो ये मुख्यतः कैसे स्थानों पर की जाती है? मान लीजिए लद्दाख क्षेत्र है, लद्दाख क्षेत्र में जब सर्दियों का मौसम होता है तो उनको घाटी क्षेत्र में आना पड़ता है अपने पशुओं के साथ, है ना। और जब गर्मी का मौसम होता है तो वो वापस से घाटी क्षेत्रों से ऊपर की ओर चले जाते हैं। तो ये क्या है? इस आपकी चलवासी पशुचारण कृषि है, मतलब पशुओं के ऊपर आधारित हो गई। ये पशुचारक पशुओं के साथ चारे व जल हेतु स्थान जब परिवर्तन करते हुए जो कृषि करते हैं वो क्या कहलाती है? चलवासी पशुचारण कृषि कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलवासी कृषि में कहाँ की जाती है? चलवासी कृषि कहाँ की जाती है? तो कहाँ की जाती है? मध्य एशिया और भारत के कुछ भाग जैसे जम्मू कश्मीर हो गया और पश्चिमी राजस्थान में शुष्क व अर्धशुष्क प्रदेशों में की जाती है। मध्य एशिया और भारत के कुछ भाग जैसे जम्मू कश्मीर और पश्चिमी राजस्थान में शुष्क व अर्धशुष्क प्रदेशों में ये की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसी कृषि जिसका उद्देश्य फसल एवं पशु उत्पादों को बेचना, बड़े खेतों में नवीन तकनीकों और मशीनों के साथ की जाए किस प्रकार की कृषि कहलाती है? ऐसी कृषि जिसका उद्देश्य फसल एवं पशु उत्पादों को बेचना, बड़े खेतों में नवीन तकनीकों और मशीनों के साथ की जाए किस प्रकार की कृषि कहलाती है? देखिए, जब नवीन तकनीकों का उपयोग और मशीनों का उपयोग हो रहा है तो वो कौन सी कृषि है? निश्चित रूप से आपसे समझ जाइएगा कि वो वाणिज्यिक कृषि ही हो सकती है। वाणिज्यिक कृषि में ही नवीन तकनीकों और मशीनों का उपयोग किया जाता है, अन्यथा वहाँ पर अन्य जो कृषि हैं उनमें बहुत मेहनत के साथ बहुत श्रम करना पड़ता है और सामान्य जो औजार हैं उनका उपयोग किया जाता है, नवीन तकनीकों का उपयोग नहीं सामान्यतः किया जाता है। तो ये कौन सी कृषि है? ये वाणिज्यिक कृषि है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वाणिज्यिक कृषि को सामान्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? वाणिज्यिक कृषि को सामान्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो देखिए, तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है। वाणिज्यिक फसल उत्पादन, जिसमें केवल वाणिज्यिक फसल ही उत्पादन की जाए, दूसरा है मिश्रित कृषि और तीसरा है बागाती कृषि। यानी वाणिज्यिक कृषि को कितने भागों में बांटा जाता है? तीन भागों में, वाणिज्यिक फसल उत्पादन कृषि, दूसरा मिश्रित कृषि और तीसरा है बागाती कृषि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसी कृषि जिस पर उद्योग धंधे निर्भर हों क्या कहलाती है? ऐसी कृषि जिस पर उद्योग धंधे निर्भर हों क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? वाणिज्यिक फसल उत्पादन कृषि कहलाती है। जैसे कपास हो गया, गन्ना हो गया, तिलहन हो गया, तंबाकू हो गया, ये सारी कैसी हैं? वाणिज्यिक फसल उत्पादन कृषि हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिश्रित कृषि भूमि का उपयोग किस हेतु किया जाता है? मिश्रित कृषि भूमि का उपयोग किस हेतु किया जाता है? तो देखिए, मिश्रित शब्द से ही समझ में आ रहा है कि मिश्रित कृषि का मतलब क्या है। यहाँ फसल भी उगाई जा रही है और पशुओं से संबंधित कार्य भी किया जा रहा है। तो अनाज एवं चारे की जो फसलें हैं उगाने और पशुचारण हेतु, पशुपालन हेतु अगर कोई कृषि भूमि का उपयोग किया जाता है तो वो क्या है? मिश्रित कृषि भूमि कहलाती है। या फिर मिश्रित कृषि भूमि पर क्या कार्य किया जाता है? अनाज एवं चारे की फसलें उगाने और पशुपालन का कार्य किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बागाती कृषि किसे कहा जाता है? बागाती कृषि किसे कहा जाता है? देखिए, ये कृषि अधिक पूंजी और श्रम द्वारा बड़े-बड़े उद्यानों में एक ही प्रकार की फसल की जाती है। इसमें विशेषता क्या है? इसमें एक ही प्रकार की फसल की जाती है, अधिक पूंजी और अधिक श्रम का भी उपयोग किया जाता है और बड़े-बड़े उद्यानों में ये की जाती है। जैसे कि आपके चाय हो गया, कॉफी हो गया, रबड़ आदि जो है वो इस प्रकार की कृषि के उदाहरण हैं। बागाती कृषि के उदाहरण अगर पूछे जाएं तो चाय, कॉफी, रबड़ सबसे अच्छे उदाहरण कहे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूती वस्त्र उद्योगों के लिए किसकी फसल आवश्यक है? सूती वस्त्र उद्योगों के लिए किसकी फसल आवश्यक है? तो देखिए, सूती वस्त्र उद्योग के लिए हम सभी जानते हैं कौन सी आवश्यक है, कपास की फसल। कपास की फसल अगर नहीं हो तो सूती वस्त्र उद्योग चलेंगे ही नहीं, तो इसलिए कपास सूती वस्त्र उद्योगों के लिए कपास की फसल आवश्यक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शक्कर उद्योग हेतु किस फसल की आवश्यकता है? शक्कर उद्योग हेतु किस फसल की आवश्यकता है? तो हम सभी जानते हैं गन्ने की फसल शक्कर उद्योग के लिए आवश्यक है, क्योंकि गन्नों के रस से ही शक्कर का निर्माण किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। गेहूं, चावल और बाजरा और मक्का किस प्रकार की फसलें हैं? गेहूं, चावल, बाजरा और मक्का किस प्रकार की फसलें हैं? तो देखिए ये सभी क्या हैं? खाने के काम आती हैं, तो इसका मतलब ये खाद्यान्न फसलें हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चना, अरहर, उड़द, मूंग आदि किस प्रकार की फसलें हैं? चना, अरहर, उड़द, मूंग आदि किस प्रकार की फसलें हैं? तो ये किस प्रकार की फसलें हैं? ये दलहनी फसलें हैं। इनको क्या कहा जाता है? दलहनी फसल कहा जाता है। चना, अरहर, उड़द, मूंग आदि जो प्रकार की जो फसलें होती हैं उनको क्या कहा जाता है? दलहनी फसलें कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सरसों, मूंगफली, सोयाबीन आदि किस प्रकार की फसलें हैं? सरसों, मूंगफली, सोयाबीन आदि किस प्रकार की फसलें हैं? तो ये तिलहनी फसलें हैं। कौन सी फसलें हैं? इनको तिलहनी फसलें कहा जाता है। और इसी तरह कहवा और चाय क्या है? ये पेय फसलें हैं। कहवा और चाय पेय फसलें हैं। और तिलहनी फसलें कौन सी हैं? सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, है ना। तो बच्चों ये वीडियो हो जाएगा ज़्यादा लंबा, तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए थैंक यू।